Hello everyone, welcome back to our YouTube channel trading with JARIT. कैसे हो आप सब लोग? आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको हमारे quotex autobot की लाइव ट्रेडिंग दिखाने वाला हूँ। साथ में आपको एक्सप्लेन करूँगा कि ऑटो ट्रेडिंग क्या होती है, आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हो। बिल्कुल आपको ऐसे बिगनर मैं बताऊँगा कि ऑटो ट्रेडिंग को कैसे स्टार्ट किया जा सकता है और ऑटो ट्रेडिंग के क्या बेनिफिट्स हैं, मैनुअल ट्रेडिंग के कंपैरिजन में आपको ऑटो ट्रेडिंग क्यों करनी चाहिए एंड ऑटो ट्रेडिंग से आप कैसे अपनी डेली ट्रेडिंग को आसान बना सकते हो, उसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। एंड जैसा मैंने आपको कहा, लाइव ट्रेडिंग तो आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगी ही। तो quotex पे हम करने वाले हैं ट्रेडिंग। एंड सबसे पहले जैसा कि मैं आपको हर वीडियो के अंदर करके दिखाता हूँ, हम करेंगे टारगेट एंड स्टॉप लॉस को सेट। तो आज का जो मेरा टारगेट है वो रहने वाला है अराउंड फोर एटी USD और जो मेरा स्टॉप लॉस है वो यहाँ पर रहेगा टू ट्वेंटी USD और जो मेरा आज का ट्रेड अमाउंट है वो रहेगा फिफ्टी USD। तो ये हमारा आज का target, stop loss and trade amount set हो चुका है। सिंपली यहाँ पर ओके क्लिक करेंगे एंड जो ये तीनों चीज़ें हैं वो सेट हो जाएंगी ऑटोमेटिकली। एंड अभी मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे quotex के स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं तीन ट्रेड्स बेसिकली प्लेस हो चुके हैं, फिफ्टी USD जैसा कि हमारा ट्रेड अमाउंट था एंड तीन ट्रेड्स हमको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं USD JPY, GBPUSD and euro USD के अंदर। सो, देखते हैं इन तीनों ट्रेड्स का क्या रिजल्ट रहता है। फिलहाल तो तीनों ट्रेड्स पॉजिटिव चल रहे हैं, but let's wait and watch. And मैं आपको अब बता देता हूँ कि ऑटो ट्रेडिंग के क्या रिक्वायरमेंट्स होते हैं। तो ऑटो ट्रेडिंग के कोई ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स नहीं है, बस जो थोड़ी बहुत बेसिक चीज़ें होती हैं आपको वही चाहिए होती है ऑटो ट्रेडिंग को स्टार्ट करने के लिए। पहला तो ये आपके पास एक विंडोज़ का लैपटॉप या फिर पीसी होना चाहिए। अगर आपके पास विंडोज़ का लैपटॉप या फिर पीसी नहीं है और आपके पास एक मैकबुक है तो वो भी चलेगा, क्योंकि हमारे autobot को आप मैकबुक में भी यूज़ कर सकते हो और मैकबुक के अंदर भी विंडोज़ एमुलेटर या फिर पैरेलल डेस्कटॉप ऐसे ऐप को यूज़ करके आप मैकबुक के अंदर भी यूज़ कर पाओगे एंड विंडोज़ में तो कंपैटिबल है ही। दूसरी रिक्वायरमेंट यह है कि आपको एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन आपके पास होना चाहिए। अब अगर आप मोबाइल हॉटस्पॉट भी यूज़ करते हो तो भी अगर उसकी स्पीड अच्छी रहती है कि वो लैपटॉप के अंदर भी आप यूज़ कर पाते हो तो कोई इशू नहीं है। अदरवाइज़ आपके पास वाईफाई है तो वो हमेशा एक अच्छा पॉइंट रहता है। तो और जो तीसरा हमारा रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आपके quotex अकाउंट या फिर कोई भी binary options अकाउंट के अंदर मिनिमम सेवेंटी USD का बैलेंस होना चाहिए। अगर आपके पास मिनिमम सेवेंटी USD का बैलेंस है तो आप ऑटो ट्रेडिंग को कर पाओगे। आपको यही तीन रिक्वायरमेंट्स का ध्यान रखना है एंड अगर आप इन तीन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करते हो तो आप ऑटो ट्रेडिंग को डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं। एंड जो अभी तीन ट्रेड्स इनिशियली लगे थे वो तीनों के तीनों ट्रेड्स हमको यहाँ पर आईटीएम देखने को मिले हैं। तो We have made some good profit in the first three trades. अब देखते हैं अगला सिग्नल कौन से पेयर पे होता है। एंड मैं अब autobot का भी स्क्रीन आपको Quotex के साथ दिखाऊंगा, तो ताकि आप दोनों चीज़ों को साथ में देख पाओ और आपको अच्छी क्लैरिटी भी मिले। So the next point is कि मैनुअल ट्रेडिंग के कंपैरिजन में आपको ऑटो ट्रेडिंग क्यों करनी चाहिए। तो इसका सबसे बड़ा जो एडवांटेज है वो ये है कि आपको यहाँ पर आपके इमोशंस इन्वॉल्व नहीं होते, आपका रिस्क मैनेजमेंट जो है वो आपकी टॉप प्रायोरिटी होता है। अब मैनुअल ट्रेडिंग के अंदर चाहे आप कितने अच्छे ट्रेडर क्यों ना हो, अगर आपको बीच में कभी भी आपका लेट से मूड आपका स्पॉइल हो जाता है ट्रेडिंग करते टाइम, आपका लॉस हो गया and now you are feeling very uncomfortable, तो आप उस जोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा गलत डिसीजन ले सकते हो। यानी कि जो ट्रेड्स आपको प्लेस नहीं करनी चाहिए आप वो प्लेस कर सकते हो, जितना अमाउंट आपको प्लेस नहीं करना आप वो कर सकते हो, क्योंकि सब कुछ मैनुअल है, आपके यहाँ पर कुछ भी ऑटोमेटेड नहीं है, आपके पास कोई भी यहाँ पर आपके डिसीजंस के ऊपर कंट्रोल नहीं है। एंड ये गलती बिगनर्स भी करते हैं एंड इवन प्रोफेशनल ट्रेडर्स भी करते हैं, एंड मैनुअल ट्रेडिंग में अक्सर हो ही जाता है। अगर हम किसी लॉस वाले दिन के अंदर काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं लॉस से, तो हम बड़े अमाउंट के साथ ट्रेड लेकर और ज़्यादा लॉस कर देते हैं उस लॉस को रिकवर करने के चक्कर में। जबकि ऑटो ट्रेडिंग में आप इस चीज़ को पूरी तरह से रोक सकते हो by adding a stop loss. तो जब भी आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है और ट्रेडिंग उसी दिन के लिए स्टॉप हो जाती है, या फिर जब भी आपका टारगेट हिट होता है तो ऑटो ट्रेडिंग उस दिन के लिए हिट टारगेट हिट होने के बाद स्टॉप हो जाती है। तो आपको यहाँ पर पहले से ही पता होता है कि या तो आपका टारगेट हिट होगा या तो स्टॉप लॉस हिट होगा, एंड दोनों ही चीज़ों को हिट होने में आपका क्या पोटेंशियल गेन है फिर क्या पोटेंशियल लॉस है, आपको इस चीज़ के बारे में भी पता होता है। तो आपका माइंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और आपको पता है कि दोनों ही केसेस में आपका क्या प्रॉफिट होगा क्या लॉस होगा। एंड ऑन एन एवरेज अगर आप ऑटो ट्रेडिंग करते हो तो 10 में से 8 दिन आपका टारगेट हिट होता है, एंड 2 दिन तो ऑफकोर्स ट्रेडिंग के अंदर रिस्क इन्वॉल्व है तो आप लॉस के उसको कंसीडर कर सकते हो। लेकिन हमारा फोकस हमेशा उन 10 में से 8 प्रॉफिटेबल डेज पे रहना चाहिए एंड हर सक्सेसफुल ट्रेडर का फोकस उन 8 प्रॉफिटेबल डेज पे ही रहता है। एंड अभी दोबारा से यहाँ पर 3 ट्रेड्स हमको स्क्रीन के ऊपर देखने को मिली है and this time trades are placed on euro USD, euro JPY and GBP USD. देखते हैं इन तीनों ट्रेड्स का क्या रिजल्ट रहने वाला है। एंड अभी आप autobot स्क्रीन तो आ, नीचे देख ही पा रहे होगे, जिसके अंदर आपको सारे ट्रेड्स दिख रहे हैं जो कि autobot में प्लेस हुए हैं, एंड वही ट्रेड्स आपको Quotex के स्क्रीन के ऊपर भी ऊपर देखने को मिल रहे हैं। तो देखते हैं इन तीनों ही ट्रेड्स का क्या रिजल्ट रहता है। फिलहाल तीनों पॉजिटिव हैं एंड काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि ये विन होंगे। Few seconds are left.
एंड तीनों ट्रेड्स अगेन आईटीएम हो चुके हैं। तो अब तक autobot ने छः ट्रेड्स लिए हैं एंड छः के छः विन हैं। सेवेंथ ट्रेड हमको यहाँ पर यूरो यूएसडी के अंदर देखने को मिला है। इसमें भी देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है। एंड हम एक विनिंग स्ट्रीक पे हैं। After winning six trades continuously in a row and अभी जो सेवन ट्रेड है, ये भी विन होने ही वाला है जो कि यूरो यूएसडी पे प्लेस्ड है। देखते हैं इसका भी क्या रिजल्ट रहता है। हमने स्टार्ट किया था लगभग यहाँ पर sixty five hundred U S T के साथ एंड अब हमारा balance sixty eight hundred U S T हो चुका है एंड फिफ्टी यू जो कि हमारा यहाँ पर ट्रेड अमाउंट है वो यहाँ पर प्लेस्ड है। एंड अगर यूरो यूएसडी वाला ट्रेड विन होता है तो एडिशनल हमको फोर्टी यूएसडी का प्रॉफिट होगा, जिससे कि हमारा बैलेंस सिक्सटी नाइन हंड्रेड USD चला जाएगा, जो कि एक काफ़ी अच्छा हाँ कह सकते हैं इंक्रीज़ है हमारे स्टार्टिंग बैलेंस से। हम टारगेट के और ज़्यादा नज़दीक आ जाएंगे। तो यहाँ पर यूरो यूएसडी का ट्रेड भी विन हो चुका है एंड सिक्सटी नाइन हंड्रेड USD अब हमारे अकाउंट का बैलेंस हो चुका है। तो हम काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट अब तक बुक कर चुके हैं एंड अपने टारगेट के काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं। I guess hundred USD या फिर वन ट्वेंटी यूएसडी ही अब हम दूर हैं हमारे टारगेट से। सो let's see कि वो टारगेट हमारा कितनी देर में रीच होता है एंड अब किस पेयर्स पे नेक्स्ट ट्रेड लगते हैं। Let's wait and watch. तो अभी तीन ट्रेड्स यहाँ पर euro USD, euro JPY and GBP USD के अंदर हमको देखने को मिले हैं। जीपीयूएसडी के अंदर तो यहाँ पर कॉल का ट्रेड लगा है एंड ग्रीन कैंडल फॉर्म हो रहा है। सो जीपीयूएसडी में यहाँ पर विनिंग के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं एंड मार्केट यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल पे भी है। पहले भी सेम लेवल से आप लोग देख सकते हो मार्केट ने दो बार यहाँ पर बाउंस दिखाया है एंड जब भी मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल को रीच करता है तो एक ग्रीन कैंडल ज़रूर बनाता है एंड वही चीज़ हम इस बार भी देखने को हमको मिल रही है जी पी एस टी के अंदर। एंड बाकी दो pairs euro J P Y and euro U S T के ऊपर भी जो ट्रेड्स लगे हैं वो भी I T M चल रही हैं। तो let's see इनका क्या रिजल्ट रहता है। एंड अगेन ये तीनों ट्रेड्स हमको I T M देखने को मिली हैं। तो अब तक अगर हम टोटल करें autobot ने कितनी ट्रेड्स ली हैं और कितनी विन गई हैं, तो autobot ने अब तक दस ट्रेड्स लिए हैं एंड दस की दस ही यहाँ पर विन गई हैं। तो अब तक की हमारी autobot की एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट है। देखते हैं आगे क्या रिजल्ट रहता है। जी पी यू एस टी पर दोबारा एक ट्रेड लगी है बट अभी ये ओ टी एम जा रही है, तो देखते हैं इसका भी क्या रिजल्ट रहता है। हमारा बैलेंस अभी sixty nine hundred eighty U S D है। हम टारगेट के और ज़्यादा नज़दीक आ चुके हैं, लेकिन जो अभी जी पी यू एस टी का ट्रेड चल रहा है ये लॉस की साइड पे जा रहा है। तो चलो कोई बात नहीं, देखते हैं इसका भी क्या रिजल्ट रहता है। एंड अगर आपके पास हमारे autobot का लाइसेंस है तो आप मेरी पर्सनल ट्रेड्स एंड जो हमारे प्रोफेशनल ट्रेडर्स की टीम है उनकी ट्रेड्स को भी यहाँ पर कॉपी कर पाओगे अपने दोनों ही डेमो और रियल अकाउंट्स के ऊपर। Autobot को भी आप डेमो और रियल पे यूज़ कर सकते हो एंड कॉपी ट्रेडिंग को भी आप डेमो और रियल पे यूज़ कर सकते हो। एंड जो भी ट्रेड्स हम अपने अकाउंट के अंदर प्लेस करते हैं सेम ट्रेड्स हमारे सब्सक्राइबर अकाउंट के अंदर भी प्लेस हो जाती हैं।
एंड कॉपी ट्रेडिंग का सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि आपको खुद से ट्रेड प्लेस करने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद से पेयर सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ हम बैक एंड से देखते हैं एंड ऑटोमेटिकली कॉपी ट्रेडिंग में ट्रेड्स प्लेस हो जाती हैं। तो वो भी पैसिव इनकम का एक काफ़ी अच्छा सोर्स है, क्योंकि उसमें आपको एक्टिवली इन्वॉल्व नहीं होना, सिंपली जो आपका डेस्कटॉप है उसको ऑन करना है एंड आप कॉपी ट्रेडिंग को भी इंजॉय कर पाओगे। तो दोनों ही चीज़ें आपको सेम पैकेज के अंदर मिलती हैं, उसके लिए आपको कोई एडिशनल चार्जेस पे नहीं करने और ना ही आपको हमारे लिंक से कुछ अकाउंट बनाना है और ना ही हम एफिलिएट हैं। आपका जो एग्जिस्टिंग अकाउंट है आप उसको ही यूज़ कर सकते हो एंड उसके साथ ही आप ऑटो ट्रेडिंग को कंटिन्यू कर सकते हो, कोई इशू उसमें आपको नहीं आएगा, आपको कोई भी नया अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी लोगों का डाउट आता है, तो चलो मैंने आपको इस चीज़ के बारे में भी क्लैरिटी प्रोवाइड कर दी। अब जो नेक्स्ट ट्रेड यहाँ पर जी पी यू एस डी के ऊपर लगा था कॉल डायरेक्शन का, वो भी यहाँ पर I T M हमको देखने को मिला है। तब तक जो टोटल हमको यहाँ पर ट्रेड्स देखने को मिले थे वो बारह हो चुके हैं। बारह में से हमने ग्यारह ट्रेड्स विन करे एंड सिर्फ एक ही ट्रेड जो पिछले वाला था जी पी यू एस डी का वो हमने लॉस किया है, लेकिन ग्यारह ट्रेड्स हम विन कर चुके हैं। बहुत ही अमेजिंग एक्यूरेसी हमको अब तक देखने को मिली है। देखते हैं आगे क्या रिजल्ट रहते हैं, क्योंकि हम टारगेट के भी अब काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं। कुछ ही ट्रेड्स यहाँ पर बची हैं टारगेट हिट होने से पहले and I am very sure कि हम अपना टारगेट अगले कुछ ही मिनट्स के अंदर बुक कर लेंगे। We are very very close to our target. And G P S T पे अगेन यहाँ पर एक ट्रेड लगी है फिफ्टी यू एस टी की। सो देखते हैं इसका भी क्या रिजल्ट रहता है। कॉल की ही ट्रेड यहाँ पर प्लेस हुई है, कुछ सेकंड्स रहते हैं एंड जी पी एस टी का ये ट्रेड भी हमको यहाँ पर विन होते देखने को मिला है। तो अब तक टोटल थर्टीन ट्रेड्स हो गई, ट्वेल्व विन गई हैं, सिर्फ वन लॉस गई है। अमेजिंग एक्यूरेसी है, अबव नाइन्टी, नाइन्टी भी क्यों, नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर हमको एक्यूरेसी देखने को मिल रही है। सभी के सभी ट्रेड्स आपको ट्रांसपेरेंसी के साथ स्क्रीन पर दिखाए गए एंड आपको autobot की ट्रेड हिस्ट्री के अंदर भी वो सेम ट्रेड्स विजिबल हैं। अभी जो ट्रेड लगा है वो लगा है यूरो जेपीवाई के ऊपर, देखते हैं इसका क्या रिजल्ट रहता है। पुट का ये ट्रेड लगा है एंड सपोर्टिंग रीज़न आप देख सकते हो मार्केट भी यहाँ पर डाउन ट्रेंड के अंदर है एंड कैंडलस्टिक साइकोलॉजी भी यही चीज़ कहता है कि मार्केट अगले कुछ मिनट्स के अंदर और नीचे जा सकता है, because यहाँ पर पूरा ट्रेंड डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ है एंड यहाँ पर सेलर्स की साइड से ज़्यादा प्रेशर देखने को मिल रहा है एंड दैट्स द रीज़न यहाँ पर autobot ने सेल की ट्रेड ली होगी। एंड जैसा कि आप लोगों को पता है autobot यहाँ पर काम करता है प्राइस एक्शन के ऊपर, ट्रेंड फॉलोइंग के ऊपर एंड कैंडलस्टिक साइकोलॉजी के ऊपर। तो autobot के अंदर जो भी ट्रेड्स यहाँ पर लगे होते हैं वो मल्टीपल स्ट्रैटेजीज़ के बाद ही यहाँ पर प्लेस होते हैं एंड मल्टीपल स्ट्रैटेजीज़ में से जोन सी स्ट्रैटेजी उस पर्टिकुलर समय पे सबसे अच्छा काम कर रही होती है उस बेसिस पे autobot ट्रेड लेता है। एंड आप डेमो अकाउंट पे भी बैक टेस्टिंग कर सकते हो हमारे autobot के साथ।
तो आज का सेशन काफ़ी अमेजिंग गया आप लोगों के सामने। हमने देखा तेरह या फिर चौदह ट्रेड्स autobot ने टोटल ली, जिसमें से या फिर चौदह में से तेरह ट्रेड्स बन गई या फिर पंद्रह में से चौदह ट्रेड्स बन गई। एंड हमको सिर्फ एक ही लॉस लिटरली देखने को मिला इस सेशन के अंदर। तो बहुत ही अमेजिंग एक्यूरेसी हमको देखने को मिली। एंड जो हमारा फोर एटी यू का टारगेट था वो भी अब अचीव हो चुका है। काफ़ी स्मूथली हमको within ten to fifteen minutes हमारा टारगेट यहाँ पर अचीव होते देखने को मिला। एंड यही अप्रोच आपको भी फॉलो करनी है, आपको प्रॉपर टारगेट स्टॉप लॉस लगाना है। आपके बैलेंस के हिसाब से आपको देखना है कि कितना टारगेट सेंसिबल रह, रहता है। एंड अगर आप मुझसे पूछते हो कि एज ए बिगनर कितना अमाउंट हमको यहाँ पर प्लेस करना चाहिए, तो मैं आपको हमेशा एडवाइस करता ही हूँ कि आप टेन टू फिफ्टीन परसेंट आपके टोटल बैलेंस का डेली रिस्क ले सकते हो। टेन परसेंट आपका स्टॉप लॉस रह सकता है एंड फिफ्टीन परसेंट आपका डेली टारगेट रह सकता है। अगर आप थोड़ा ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हो तो आप ट्वेंटी परसेंट भी टारगेट रख सकते हो एंड थर्टीन टू फिफ्टीन परसेंट आप स्टॉप लॉस रख सकते हो। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, जो भी आपका टारगेट होगा वो हमेशा स्टॉप लॉस से ज़्यादा होगा, जिससे कि आपकी रिस्क मैनेज रहेगी एंड आप ज़्यादा से ज़्यादा बार यहाँ पर कंपाउंडिंग इफेक्ट को एंजॉय कर पाओगे अपने अमाउंट के अंदर, अकाउंट के अंदर, क्योंकि मैक्सिमम ऑफ द डेज आपका टारगेट हिट होगा एंड जिन दिन भी आपका टारगेट हिट होगा तो स्टॉप लॉस से ज़्यादा ही आपको इंक्रीज़ करके देंगे। एक यहाँ पर एग्जांपल लेके चलेंगे ताकि आपको और क्लैरिटी मिले। तो मानते हैं आज आप हंड्रेड यूएसडी के साथ स्टार्ट करते हो एंड आपका डेली टारगेट यहाँ पर फिफ्टीन यूएसडी रहता है एंड स्टॉप लॉस रहता है टेन यूएसडी। एंड मानते हैं आप दस में से आठ दिन प्रॉफिट करते हो, आपका टारगेट हिट होता है एंड दो दिन आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। तो दस में से आठ दिन जब आपने प्रॉफिट करा तो आपका फिफ्टीन यूएसडी का प्रॉफिट हुआ एंड फिफ्टीन इंटू एट अगर हम यहाँ पर करते हैं तो वो वन ट्वेंटी यूएसडी निकल कर आता है। एंड अगर हम दो दिन यहाँ पर लॉस के भी एडजस्ट कर लेते हैं तो दस दस डॉलर करके दो दिन अगर हमारा स्टॉप लॉस बीट होता है तो one twenty U S D minus twenty U S D is equal to hundred U S D हमारा नेट प्रॉफिट हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ दस दिन के अंदर। एंड हमने स्टार्ट भी सिर्फ हंड्रेड यू एस डी के साथ किया था। तो प्रॉपर मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए भी अपने अकाउंट को काफ़ी अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हो एंड सक्सेसफुल ट्रेडर के जैसे आप प्लानिंग कर सकते हो। तो autobot के जो पैकेजेस है वो वन मंथ से स्टार्ट होते हैं। आप वन मंथ से वन मंथ का पैकेज लेकर हमारे autobot को ट्राई कर सकते हो। Already thousands of people overall the world हमारे autobot को यूज़ करते हैं एंड काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स बनाते हैं, तो आप भी उनका पार्ट बन सकते हो। फीडबैक्स भी आपको यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल रही होंगी अलग अलग मेंबर्स की। टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मैं डेली और ट्रेडिंग के regarding results and feedbacks post करता रहता हूँ एंड सारी की सारी डिटेल्स भी आपको वहीं पर मिलेंगी। टेलीग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ, आप कहीं पर भी क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो हमारे टेलीग्राम चैनल पे। Alright guys, thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।